किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल Dfarming में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मक्का की उन्नत किस्मों के बारे में। किसान भाइयों, खरीफ का सीजन आ चुका है और किसानों के मन में यही सवाल रहता है कि मक्का की बुआई करते समय कौन सी किस्म का चयन किया जाए ताकि उस उनको अच्छा उत्पादन मिल सके। तो किसान भाइयों, आज की ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो आप वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, उसको दबाकर पास में आए घंटे के निशान पर भी बटन दबाएं ताकि आपको इसी प्रकार की अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। किसान भाइयों, खरीफ के सीज़न में मक्का की बहुत सारी वैरायटियाँ हमें बाज़ार में आसानी से मिल जाती है, लेकिन अगर हम सही बीज सही किस्म का चयन नहीं कर पाते तो हमें अपने उत्पादन में बढ़ोतरी नहीं होती है और हमें अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाता है। तो आज हम इस इस वीडियो में कुछ उन्नत किस्मों के बारे में बात कर लेते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करेंगे पायनियर कंपनी की चौंतीस जीरो एक मक्का के बारे में। किसान भाइयों, यह मक्का काफ़ी अच्छी मक्का है। इसकी प्रमुख विशेषता यह है कि बारिश अगर कम भी होती है तो भी यह मक्का की फसल हो जाती है, अगर बारिश अत्यधिक ज़्यादा भी होती है तो भी यह फसल हो जाती है, इसमें फसल को कोई नुकसान नहीं होता है और बारिश की अनिश्चितता के लिए यह वैरायटी बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसान भाइयों, इस वैरायटी की कीमत चार के जी के पैक की पंद्रह सौ रुपये पड़ती है। तो किसान भाइयों, यह थोड़ी महंगी आपको ज़रूर लगेगी, लेकिन यह काफ़ी अच्छी वैरायटी है और किसान भाइयों के लिए बहुत ही उपयोगी वैरायटी है, तो आप इसकी बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे धान्या कंपनी की बयासी पचपन मक्का के बारे में। जी हाँ किसान भाइयों, इस मक्का का नाम आपने पहले ही सुना होगा। इसकी ज़्यादा जानकारी आपको इस वीडियो में मैं नहीं दूंगा, इसका अलग से मैंने अपने चैनल पर वीडियो बना रखा है, इसकी लिंक आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो। किसान भाइयों, यह भी वैरायटी काफ़ी अच्छी है और यह बारिश कम हो या ज़्यादा हो, दोनों ही अवस्थाओं में यह वैरायटी भी हो जाती है। और इसकी अगर आप जानकारी देखना चाहते हो ज़्यादा तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हो। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे सिजेंटा कंपनी की बासठ सत्रह और एन के तीस प्लस के बारे में। एन के तीस में आपको नॉर्मल एन के तीस भी मिलती है और उसमें एन के तीस प्लस भी आपको मिल जाती है, दोनों ही अच्छी वैरायटियाँ हैं। साथ ही बासठ सत्रह की बात करें तो यह भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है। इसका जो तना होता है वो काफ़ी पतला होता है, जो पशुओं के भूसे के रूप में, अगर आप पशुओं के भूसे के रूप में इस मक्का का उपयोग करती हो तो काफ़ी अच्छी ये आपके पशुओं के लिए साबित होगी। तो अगर आप अपने पशुओं के लिए भूसे की व्यवस्था करना चाहते हो तो आप बासठ सत्रह मक्की को लगा सकते हो, इसका भी उत्पादन अच्छा है। बात करें इनके तीस प्लस मक्का की तो यह मक्का भी काफ़ी अच्छी मक्का है। इसकी जड़ें ज़मीन में गहरी लंबाई तक होती है, तो इससे किसान भाइयों को यह फ़ायदा मिलता है कि बारिश के साथ अगर तूफ़ानी हवा भी आती है तो हमारी फसल को ज़्यादा नुकसान नहीं होता है और हमारी फसल ख़राब नहीं होती है। इसका तना थोड़ा ज़्यादा होता है किसान भाइयों, तो पशुओं आसानी से खा नहीं सकते, तो आप इसकी भी बुआई कर सकते हो। इसकी प्राइस की बात करें तो किसान भाइयों, इसकी प्राइस भी आपको मार्केट में एक हज़ार रुपये से बारह सौ रुपये के मध्य में आपको यह मक्का की फसल भी मिल जाती है। बारह सौ सत्रह की भी यही प्राइस होती है, सेम आपको सभी मक्का इसी प्राइस में मिल जाती है, तो आप इन सभी मक्का की लगा सकते हैं। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हमने पाइनियर मक्का, धान्या मक्का और सिजेंटा कंपनी की nk30 plus और बासठ सत्रह मक्का के बारे में बात की। तो अगर आप अपने क्षेत्र के हिसाब से दूसरी मक्का की बुआई करते हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो से संबंधित आपका कोई सवाल या जवाब हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और हमें अपना जानकारी हमें भी बताएं। वीडियो पसंद आए तो किसान भाइयों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि मैं आपकी इतनी मेहनत से आपके लिए जानकारी लेके आता हूं, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और किसान भाइयों के पास वीडियो को शेयर करें। तो जल्द मिलता हूं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान, राम राम साहब।